हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं Shamsher Kaushik India news point पर आपके समक्ष एक बार फिर से उपस्थित हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक सीरीज़ लेकर आए हैं शिक्षा के हब महेंद्रगढ़ के ऊपर। महेंद्रगढ़ शहर के अंदर बहुत सारे ऐसे शिक्षण संस्थान हैं जहां पर विद्यार्थी एजुकेशन लेकर, अच्छी शिक्षा लेकर अपने करियर का निर्माण कर रहे हैं। एक अहम भूमिका है महेंद्रगढ़ को शिक्षा का हब बनाने में यहाँ के स्कूलों की, और ऐसे ही एक स्कूल में आज हम खड़े हैं। ये स्कूल जो है, ये स्कूल है आपके महेंद्रगढ़ के जस्ट आप कह सकते हैं कि जब रेवाड़ी की तरफ आप बढ़ते हैं या दादरी की तरफ आप बढ़ते हैं तो आप इस स्कूल को देखते हुए जाते हैं। ये स्कूल है BJRD Baba Jairam Das school, Baba Jairam Das senior secondary school.
Senior secondary.
BJRD के नाम से काफ़ी आपने, जब आप ब्रिज से निकलते हैं तो आपने रिवासा गांव के अंदर इश्तिहार भी देखा होगा, बिल्डिंग भी दिखाई पड़ती है। तो BJRD के जो चेयरमैन सर हैं, फाउंडर हैं या डायरेक्टर सर है, सब जो हैं होल सोल जो हैं राजपाल यादव जी हमारे साथ बने हुए हैं। आप देखते रहिए India News Point. सर, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
सबसे पहले शमशेर जी नमस्कार, और आपके व्यूवर्स को भी।
जी नमस्कार सर। जी, हम BJRD स्कूल कैंपस में हैं। मैं काफ़ी समय से इसमें जुड़ा भी हुआ हूँ, ऐसी बात नहीं। मैं पहले आज से चार साल पहले जैसे यहाँ पर विजिट करके गया उस स्कूल में और आज के स्कूल में काफ़ी अंतर है।
हाँ, ये बात सही कह रहे हो आप कि पिछले चार साल पहले अपन मिले थे उस समय संसाधनों की जो आपूर्ति थी वो और आज उसमें मतलब हम कहें ज़मीन और आसमान का अंतर है।
जी। जी। तो ये सब कैसे? अच्छा, एक और भी बात अभी हम जब कर रहे थे तो आपने बताया कि एक स्कूल के, एक प्राइवेट स्कूल के अंदर ये एक अध्यापक के तौर पर आप थे और फिर आज एक स्कूल का निर्माण और इस तरीके से आप चला रहे हैं, कैसे?
जी जी। जी जी जी। इसमें हाँ हाँ शमशेर जी बहुत अच्छा प्रश्न है।
जी।
मेरी शुरुआत एक हिंदी प्रवक्ता के रूप में किसी महेंद्रगढ़ के निजी स्कूल से हुई थी।
जी।
उसके बाद मेरे पिताजी जो थे उन्होंने वो इस गांव रिवासा के फर्स्ट ग्रेजुएट थे।
जी।
उनकी दिली इच्छा थी कि किसी ज़माने में ये जो हमारी चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है उसमें ग्रेजुएट्स के बोर्ड बनते थे।
अच्छा।
उनका एक सपना था कि हम किस तरह से एजुकेशन में आदमी आगे बढ़ता है, हमारा भी कुछ ना कुछ योगदान जो है वो गांव और समाज के प्रति बनता है।
हम्म हम्म। जी।
तो उन्होंने मुझे इस बात के लिए सजेस्ट किया, मेरा सहयोग किया और मुझे आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा दी कि हम ऐसा करें जिसमें रोज़गार भी हमें मिले, हमारे आजीविका भी चले और हमारे माध्यम से जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं उनके बच्चों को अच्छी तो शिक्षा मिले और गवर्नमेंट जॉब मिले ना मिले, पचास, बीस, सौ लोगों को हम रोज़गार देने की क्षमता भी रखते
हम्म हम्म। जी। अच्छा, अभी जैसे एक अच्छा स्कूल आप चला रहे हैं, स्कॉलरशिप टेस्ट का जिक्र आया सामने, उसकी भी हम बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और मेरा अगला सवाल कि जैसे बात करें सुविधाओं की या क्लासेस की, जैसे एनटीएससी क्लासेस या फिर जो दूसरी जो कोचिंग क्लासेस होती है जो स्कूल में मिलती होंगी, उन सुविधाओं के बारे में बताएं और ये भी बताएं कि परिणाम कैसे।
जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, मैं शमशेर जी आपसे ये बात बहुत ही मतलब हर्ष और उल्लास के साथ शेयर करूंगा कि मेरा पिछले 22 वर्षों से एजुकेशन की इस लाइन में मेरा अनुभव रहा है।
जी। जी। अच्छा जी।
और इन 22 वर्षों में हमने चाहे भले ही भौतिक संसाधन हमारे पास चाहे भले ही कम रहे होंगे, लेकिन हमने एजुकेशन और वो भी क्वालिटी एजुकेशन की जो बात आती है उसमें हमने बहुत बेहतर परिणाम दिए।
हम्म हम्म। जी। अच्छा जी। जी।
मेरे गांव से नवोदय विद्यालय में जो चयन था वो बिना किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के पहला जो था वो मेरे गांव से, मेरे स्कूल से हुआ था।
हम्म हम्म। अच्छा, नवोदय का पहला विद्यार्थी बिना कोचिंग के।
हाँ, नवोदय का पहला विद्यार्थी मेरे गांव का बिना कोचिंग के मेरे स्कूल में, जो कि मेरे स्कूल का पहला एडमिशन था वो चिराग सन ऑफ श्री मदन लाल जी, उसने लिया।
अच्छा अच्छा। अच्छा जी।
उसके बाद जो बाकी क्षेत्र जो आए और जितना हम करवा पाते हैं, मैं बड़े मतलब गर्व से कह सकता हूँ कि मैं इसी गांव का मूल निवासी हूँ और गांव में रहते हुए एक अपने आप को स्थापित करना बड़े संघर्ष के बात हो।
हम्म हम्म। जी। जी।
अगर 22 वर्षों में हम नहीं देते कुछ तो मैं कहता हूँ मैं गांव में निकलने के लायक नहीं रहता।
जी।
आज मैं जब गांव में जाता हूँ तो वहाँ मेरे पढ़ाई स्टूडेंट्स, उनके बच्चे और समाज में मैं कहता हूँ हर तीसरे घर में सफल जो विद्यार्थी है वो गांव में।
हम्म हम्म। जी।
तो हमारा मतलब जो मेहनत का जो फलीभूत हुई और उसका अगर नमूना कहीं देखना मिले तो वो गांव के मेरे ख्याल से हर दूसरे तीसरे घर में कामयाब बंदा है। आज भी एक अभिभावक का मैं प्रसंग बीच में लाना चाहता हूँ।
जी।
राजस्थान से बिलोंग करते हैं, बहुत लोअर क्लास फैमिली से थे और वो राज कारीगर थे।
जी।
उन्होंने जब वहाँ से यहाँ शिफ्ट किया परिवार के साथ, उन्होंने मेरे पास अपने तीन बच्चे डाले। एक ज्योति कंवर करके थी जो बॉक्सिंग के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक उसने ख्याति हासिल की। आज वो बेटी आईटीबीपी में गवर्नमेंट जॉब में।
क्या बात है,
उसी का भाई था जीतू जितेंद्र, वो दिल्ली पुलिस में जॉब कर रहा है।
क्या
आज जब फेसबुक पे उन्होंने शेयर किया तो उन्होंने मुझे भी कहा कि गुरुजी ये आप लोगों की देन है कि एक साधारण परिवार, एक राज कारीगर का जो बेटा है उसके परिवार से दो दो सरकारी नौकरियां।
हाँ जी, बिल्कुल। अच्छा, ये जो एक विशेष बात है, ख़ास तौर पर हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे, वैसे आप लोगों को पता है अच्छे से, एक शिक्षक के लिए सबसे जो बड़ी कमाई होती है वो उसका सम्मान होता है। और जब इस प्रकार से जब जो स्टूडेंट्स हैं, जो पास आउट विद्यार्थी हैं, चाहे वो राजपाल सर के हों या किसी के भी, जो भी अध्यापक हैं, बड़ी खुशी होती है जब वो कामयाबी के साथ मिलते हैं। एक अच्छी बात। बाकी अब स्कॉलरशिप टेस्ट की बात करते हैं सर, छात्रवृत्ति परीक्षा का आयोजन है, कब है, कितने बजे है और किस तरह से बताएं।
जी जी जी। शमशेर जी, ये मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बात आम जन तक पहुंचाना चाहता हूँ कि जिस तरह से बाकी शिक्षण संस्थाओं ने भी स्कॉलरशिप परीक्षा आयोजित की, कुछ ने कर चुके, कुछ की है, कुछ बाद में करेंगे।
जी। जी। जी।
आ, उसी के लिए हमारी जो मैनेजिंग कमेटी है बीजेआरडी की, उन्होंने भी बैठ करके बड़ा मंथन किया और सोचा कि भाई हमारा एक मिशन था और एक मोटो था कि प्रतिभाओं को समाज से तलाशना और उन प्रतिभाओं को तराशने का काम बीजेआरडी जो शिक्षा समिति है वो सदा इस बात के लिए कटिबद्ध रहेगी।
जी।
उसी कड़ी में हमने आने वाली तेरह मार्च को प्रातः दस बजे एक स्कॉलरशिप परीक्षा कम एडमिशन टेस्ट का आयोजन हम कर रहे हैं और उसके लिए हमने अपने रजिस्ट्रेशन शुरू कर रखे हैं।
जी।
रजिस्ट्रेशन का कोई शुल्क नहीं लिया गया।
अच्छा।
किसी भी विद्यालय में, किसी भी डिस्ट्रिक्ट ज़िले में कोई बच्चा कहीं पढ़ता हो, हमें इस बात के लिए कोई बंधन नहीं।
हम्म हम्म।
उसको सहृदय से हमारा आमंत्रण है कि वो विद्यालय में आए और बीजेआरडी स्कूल की जो स्कॉलरशिप परीक्षा है और उसको दे, अपने आप को चेक करे, अपने विद्यालय को चेक करे और माँ बाप के लिए एक बहुत बढ़िया मौका है कि उनको फ्री ऑफ कॉस्ट अपने बच्चे का आईक्यू लेवल या बच्चा कहाँ स्टैंड कर रहा है और बच्चे में किस तरह के सुधार की अपेक्षाएं हैं या क्या-क्या हमें बदलाव करना चाहिए, उस चीज़ सब के लिए अभिभावकों के लिए भी मौका है और उसके लिए हमने मतलब इनाम का प्रावधान भी रखा है।
जी। जी। हम्म हम्म। क्या छात्रवृत्ति है, क्या इनाम है?
जी, उसके लिए हमने दोनों चीज़ रखी।
जी।
मैंने पिछली बार भी इस बात के लिए किया था कि बहुत से स्कूल जो हैं वो बच्चों को छात्रवृत्ति के रूप में कैश प्राइज़ दे करके और अपनी काम की तीसरी कर देते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा जी।
कुछ विद्यालय जो हैं वो बच्चों को भाई जो उनका फीस का जो होता है शुल्क या फिर उनके एडमिशन चार्जेज या एनुअल चार्जेज में छूट दे देते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हमने दोनों चीज़ों को बराबर लेकर के चले।
अच्छा।
नंबर एक, जो हमारे हर क्लास, क्लास पहली से लेकर के ग्यारहवीं तक के विद्यार्थियों का हम ये स्कॉलरशिप टेस्ट कर रहे हैं। जो भी विद्यार्थी हर क्लास से टॉप टेन विद्यार्थियों को हम चुनेंगे और उन टॉप टेन विद्यार्थियों के लिए अगर वो हमारे विद्यालय में एक गुणवत्ता रूप से और मतलब एक अच्छी क्वालिटी एजुकेशन लेना चाहें तो 10 परसेंट से लगा करके 100 परसेंट तक का हम उनको जो मासिक फ़ीस है, ट्यूशन फीस जिसको बोलते हैं, उसके हम छूट दें।
अच्छा। अच्छा।
दूसरा हमने रखा है कि भले ही बच्चा हमारे पास एडमिशन लेकर के हमारा उसका फ़ायदा ले ना ले, हम दोनों चीज़ उस बच्चे को देंगे। हम टॉप टेन विद्यार्थियों को कैश प्राइस दे करके भी सम्मानित करेंगे और अगर वो स्कूल में टॉप टेन के लिए तो हंड्रेड परसेंट ट्यूशन फीस माफ़, जो बाकी का रेशियो जो है वो नीचे वाले बच्चों के लिए।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म।
टॉप टेन विद्यार्थी जो रहेंगे अगर विद्यालय में दाखिला लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट ट्यूशन फीस माफ़, और वो भी जिस क्लास में एडमिशन लेंगे वहाँ से, और जहाँ दस जमा दो तक हमारा स्कूल का ग्रेड है वहाँ तक बच्चा पढ़ेगा, उसकी जो मासिक फीस होगी वो माफ़ रहेगी।
बहुत अच्छी बात है।
तो एक प्राइवेट शिक्षण संस्थान के पास कह सकते हैं कि धन अर्जित करने का एक जो मेन मार्ग है वो है सिर्फ फीस, और वही हो जाएगी माफ़। देखिए, उचित दाम पर कह सकते हैं, उचित फीस पर आप कह सकते हैं कि बीजेआरडी एक ऐसा संस्थान है जो पिछले काफ़ी समय से, पिछले काफ़ी वर्षों से यूँ कहें तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, पिछले काफ़ी वर्षों से बीजेआरडी उचित फीस पर यहाँ पर शिक्षा दे रहा है। और अभी एक प्रसंग बताकर इन्होंने बताया भी सर ने कि किस प्रकार से एक राजमिस्त्री के बच्चे यहाँ पर पढ़ने आया करते थे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो बाहर से दूसरे राज्य से यहाँ पर राजमिस्त्री के तौर पर काम करने आते हैं उनकी फीस पेइंग कैपेसिटी कैसी हो सकती है। उन लोगों के बच्चे यहाँ पर पढ़कर कामयाब हुए हैं। आज दिल्ली पुलिस और दूसरे अन्य जो शिक्षण ये कह सकते हैं सरकारी सार्वजनिक, हाँ, जैसे I T B P सुरक्षा डिफेंस सर्विसेज हैं, वहाँ पर वो सेवाएं दे रहे हैं।
I T B
एक अच्छी बात। बाकी सर इनाम भी दे रहे हैं, स्कॉलरशिप टेस्ट में स्कॉलरशिप भी मिलेगी बच्चों को भविष्य में। परिणाम जो है आप अच्छा बता ही रहे हैं और मतलब लोग बच्चे कामयाब हो रहे हैं। लेकिन जब शिक्षा की बात आती है, जब स्कूल की बात आती है, तो शिक्षक की बात भी ज़रूर आती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
बात करें अपनी टीम की तो टीम के बारे में बताएं।
टीम की बात कही है जी, मेरे पास जो टीम जुड़ी है, मैं इसमें बड़ा फ़ख्र रखता हूँ कि मेरे पास 2003 से 2002 से जो जो मतलब अध्यापक जुड़े, मेरे पास 70 परसेंट जो स्टाफ है वो मेरा, मैं बार बार स्टाफ को मैं नहीं बदलता।
जी। जी। हम्म हम्म। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
70 परसेंट जो स्टाफ है वो मेरा पुराना स्टाफ, और हमारी एक पारिवारिक जो एनवायरनमेंट होता है वो हमारा उनके साथ एक रिश्ता है। और हमारी जब आपसी मीटिंग होती है, जब हम एक दूसरे के साथ अपने विचारों को साझा करते हैं, तो हम और मेरी टीम एक ही बात कहती कि भाई स्कूल हमारे लिए अपनी माँ के बराबर है और हम इसको अपनी माँ मानते हैं।
हम्म हम्म
तो हमारे कार्य में कहीं अगर क्षण भर की भी कोताही हुई तो हम ये सोचेंगे हम अपनी माँ के प्रति जो फ़र्ज़ निभाने में एक सेकंड की या एक मिनट की हमने चूक की, और उसी का परिणाम है कि जो हमें रिजल्ट मिल रहे हैं।
जी। हाँ, ये तो जी आपके नेतृत्व कहें, आपका मार्गदर्शन कहें और साथ में आपकी टीम का प्रयास कहें। वीडियो को ज़्यादा लंबा तो नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ की जानकारी जैसा कि सर ने अभी बताया, आपको डिटेल्स जो है सारी स्क्रीन के ऊपर भी दिखाई पड़ेंगी, जो स्कूल से रिलेटेड है, फ़ोन नंबर जो है, कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो दिखाई पड़ जाएंगे। साथ में यहाँ का जो गूगल मैप लोकेशन है वो आपको डिस्क्रिप्शन एरिया में दिखाई पड़ेगा। आप अगर फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में यहाँ का गूगल मैप का जो लोकेशन है वो दिखाई पड़ेगा और साथ में स्क्रीन के ऊपर एड्रेस के साथ कॉन्टैक्ट नंबर्स भी दिखाई पड़ेंगे। जो स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो जानकारी लें और रजिस्टर करें अपने यहाँ स्कूल के अंदर अपने स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए। अगर कोई पेरेंट्स वीडियो देख रहा है, अपने बच्चे का एडमिशन करवाना चाहता है, तो वो भी क्या करें, अपने बच्चे के अच्छे भविष्य के निर्माण के लिए राजपाल जी और इनकी टीम से संपर्क करके इस स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करवाएं। निःशुल्क है रजिस्ट्रेशन, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप टेलीफोनिकली या फिर विजिट करके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बाकी संडे को तेरह तारीख को यहाँ छात्रवृत्ति परीक्षा यानी स्कॉलरशिप टेस्ट का आयोजन है। क्षेत्र के विद्यार्थियों से अनुरोध है कि अपना आईक्यू लेवल, जैसा कि सर ने बताया भी, चेक करने के लिए और साथ में छात्रवृत्ति गेन करने के लिए भी यहाँ पर विजिट करें। जब आएंगे पता चलेगा स्कूल कैसा है कैसा नहीं है, कैंपस देखेंगे। उसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो 100 प्रतिशत आप यहाँ पर दाखिला लें। 100 प्रतिशत ध्यान रहे, फीस भी माफ़ हो सकती है अगर आप टेस्ट में बैठते हैं तो। बाकी फिर आपसे मिलेंगे। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए।
आपका शमशेर जी बहुत बहुत है।
जी आपके लिए और इस तरह से शख्सियत से मिलवाएंगे, किसी और दूसरे स्कूल या किसी और दूसरी जगह पर जाकर इस तरह से कवरेज करेंगे, आपके लिए और ख़बरें लेकर आएंगे। आप पिछले काफ़ी समय से बड़ा प्यार दे रहे हैं हमारे चैनल को, बहुत बहुत धन्यवाद दिल की गहराइयों से। और आप आगे देखते रहिए, हमारे प्रयास और भी जारी रहेंगे। आपको ये हमारा प्रयास कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। देखते रहिए India News Point. जय हिंद, जय भारत।